जी नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर कृषि जागरण में स्वागत है। जैसा कि मैं प्रतिदिन की भांति एक नया फिर वीडियो लेकर आया हूं और जो मैं आज वीडियो लेकर आया हूं बहुत मज़ेदार वीडियो है। मैं DK Maurya Uttar Pradesh के मिर्ज़ापुर ज़िले में हूं और मिर्ज़ापुर ज़िले के अरगजा पांडेपुर गांव में हूं। जैसा कि आपको हमारे पीछे आपको पौधा दिख रहा होगा, उसमें कुछ फली लगे हुए हैं। पहले तो मैं चाहूँगा कि आप लोग इसको पहचानें ये किस चीज़ का है, फिर मैं इसके बारे में बताऊंगा। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत बड़े पैमाने पे, बहुत नज़दीक से मैं दिखाना चाहूँगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो दिख रहा है इसे हमारे यहाँ पे डोरिया बोला जाता है। महुआ का पेड़ नाम सुने होंगे। महुआ से ज़्यादातर लोग देसी शराब भी उतारते थे और बाकी और बहुत से काम में आता है। गांव में लोग उसके ठोकवा बनाते हैं और लाटा बनाते हैं, बना के खाते हैं। ये बहुत पौष्टिक होता है, बट इसका यूज अच्छा होना चाहिए। और गांव में हमारे आज भी घुघरी इसका बनता है, बट जो ये है, ये महुआ जो होता है वो फूल होता है, उसके निकलने के बाद ये फल आता है जिसे डोरिया बोलते हैं। डोरिया से तेल निकलता है और तेल इतना अच्छा होता है, इतना पौष्टिक होता है कि आप शायद विश्वास नहीं करेंगे, इसके मुकाबले कोई तेल नहीं होता। और यह इसके तेल को लोग गांठ उठ में अगर दर्द होता है बारिश उरिश के समय में तो उसको भी मालिश करने में काम करते हैं। प्लस साथ में इसका पकवान भी बनाते हैं, पूड़ी बनाते हैं और बहुत कुछ बनाया जाता है। और आप देख सकते हैं मैं जहाँ पे हूँ चारों तरफ उसी का पेड़ है और इधर भी दिख रहा होगा आपको, मैं उसके बगीचे में हूँ। और मैं अपने कृषि जागरण न्यूज़ चैनल के माध्यम से अपने देखने वाले और सुनने वालों को मैं बताना चाहूँगा कि आप देखें, और बहुत नज़दीक से मैंने दिखाने का प्रयास किया हूँ। एक बार फिर मैं प्रयास करूँगा कि आप देखिए इसको, और इसको हम तोड़ेंगे तो इसमें से एक फल निकलेगा, जैसा कि मैं दिखाना चाहूँगा। ये इस शायद अभी ये बारिश के समय में पकता है, जैसा कि ये देख सकते हैं, ये इसमें से निकलता है इस तरह का, और इसको पेराया जाता है जिसमें से तेल निकलता है। बहुत फल ही आया हुआ है इसमें, बहुत अच्छे, जैसा कि मैं दिखा सकता हूँ आप सबको। अब ऐसे ही न्यूज़ देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।